हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने इंफिनिक्स स्मार्ट एट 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 एंट्रिट वाइल फोन में अगर आपके मुवाइल फोन की इंकमिंग कॉल अगर इसक्रीन के ओपर शो नहीं होती है तो इस प्रॉल्लम को आप सॉल नहीं क्या है आपको अपने मुवाइल फोन को प्रॉल फोन को री स्टाट करने के लिए आपको स्क्रीन के सामने पेज ओपन होगा इस पेज में आपको आपको स्विच ओ जागा फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑट्स की में अगर कोई प्रॉल्लम आती है तो वहोल प्रसेस यहां पर करना है कि आपको इस तरीकी के मिलता है यानि कि अधर सर्कल के इंदर बटन इसे टाप करना है और यह अपको स्ट्रीज और केच का ओप्षिन करना है अब इसके अगे पेज में आपको दो आपशिन मिनते हैं क्लियर स्टोरिज का दूसरा क्लियर कैच का आपको पहले ना क्लियर कैच पर टैप करना है इसके बाद क्लियर स्टोरिज पर टैप करना है आपका छोटा पेज उपन होता है डिली टैप डेटा का इसमें आपको ओकी का यह बटन टैप कर देना है तो आपका यह जो डेटा और अस我要 software में अयक्ति हैं को अप्रेंग को अब देट लगता है ऊपक्के किसे आपको चैक करना है इस्के बाद सबसे पहले आपको आता निचे की सिच्टम पर करना है अब इसके अधले पेज में आपको यह इसके अधChrß में अनलाइन अभी ओंडिट पर आपको च्छोटे सी पेज में यह कंट्यूनियु'' का बटन आपको takd करती तो आपको जो इस वाले पेज पर अगर कोई भी अधोड का बटन या सब्सक्राइब एंगॉंगी नेसे पहले दो बातों का धियान रखना है पहली भात धियान रखने हैं आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेट आप किसी दूसरे फोन में transfer कर लीजे या उसका backup ले लीजे दूसरी बात ही ध्यान रखने है आपके फोन की gmail आईडिया और उसका password आपको पहले से note कर गए रखना है ये दो काम आपको पहले करना है उसके बाद आपको phone को reset करना है ठीक है मेरे बताय हुए सारे process आप यूज करेंगे तो इससे आपके phone की जो incoming call screen के उपर शोर नहीं होती है ये problem आपकी solve हो जाएगी अगर मेरे बताय हुए सारे process यूज करने के बाद भी आपकी ये problem solve नहीं होती है तो आपको करना क्या है तेकि दोस्तों आपके mobile phone का जो service center होगा है आपने phone के service center चले जाना अपना phone वाँ पे दिखा देना है ऐसा मैं इसलिए क्या रहा हुए हो सकता है आपके phone के hardware में कोई दिक्कत होगी जिसकी वज़े से आपकी ये problem हारी है क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी solution बताया है ना वह mobile phone के software के जरीए बताये हैं अगर mobile phone के software की किसी कमी के कारण आपके problem हारी है तो मेरे बतायों तरीकों से आपकी problem solve हो जाएगी otherwise आपको अपने phone के service center जाना पड़ेगा ठीक है